जारकन राज के अराज पत्रित कर्वचारी महासंग के चतूर्थ महाधिवेशन का आयूजन जमशेत्पुस्थित वन विभाग सभागार में रविवार को आयूजित किया गया जहां राज भर के संग के प्रतनिधी शामिल हुए गारतलब है कि महासंग के तहट तमाम छोटे बड़े संग है जहां वन विभाग स्वाथ विभाग पी डबलुडी विभाग के चतूर्थ वर्गे कर्मचारी के संग इसमें शामिल हैं महासंग के द्वारा अधिवेशन में कई मुद्व पर चर्चा कर आगी की रणनी तीता क महासंग के पताधिकारियों ने कहा कि मुखे रूप से पुराने पेंचन योशना को लागू करने और नए पेंचन योशना को रद करने को लेकर अधिवेशन में चर्चा की जा रही है और आगामी दिनों में इसको लेकर वहिद्र आंदोलन क्या जाएगा पुर्वी शिहभूं के जिला साखा जारखंड राज्य अराजपत्रित करमचारी महाशंग का चतुर्थ सम्मेलन होने जा रहा है और ये जो सम्मेलन है इस सम्मेलन में हमारे बहुत सारे विभाग को मिल करके ये संगों का संग महासंग होता है इसमें बन विभाग के लोग हैं इसमें वन के चतुर्थ वर्गिय करमचारी हैं इसमें अवर वन सेवा संग के लोग हैं इसमें पी डवलूडी बिल्लिंग के रोड हैं इसमें पी डवलूडी रोड के लोग हैं इसमें स्वास्त के लोग हैं और ये साड़े लोग मिल करके ये महासन का जो निर्मान होता है उस तरह से ये चौथा सम्मेलन हम लोगों काज होने जा रहा है इसमें हमारे ज्यारखन राजी के महामंतरी साथी रामाधार सर्मा जी आये हुए है राज्या द्यक्ष नवीन कुमार चौलरी जी आये हुए है और अनुबंध के जितने कर्मी है हो आये हुए है हम बहुत सारे मुद्डों को आज के इस बैठक में आज की समेलन में प्रस्ताव के रूप में पारित करेंगे जो सरकार तक हम अपनी मांगो को रखेंगे जमशेथ पूर से गंगाधर पांड़क रपोर्ट Giri D is a small place and we have like very less facilities in terms of you know education and this kind of infrastructure it came to our mind that basically there should be good opportunities for the students of Giri D those who are leaving the town and going outside for you know studies their higher studies and their education i wanted my son to start with the coding classes so i researched it online i got through all the reviews and everything again I got in touch with white-hat representatives and I was very happy with the progress and how we was doing. I started coding because we can make our thoughts real, we can integrate with the computer white hat junior is helping me to create a web browser. And on this part white hat is actually leading the this coding platform. it is definitely a very good platform and one should implement in every school